डायबिटीज़ बहुत लोगों को हो गई है। ये एक पारिवारिक बीमारी है और अब करीब करीब सब परिवारों में हो गई है। तो इसको समझ लेना कि ये क्या है, इससे कैसे बचें, हो गई है तो कैसे बाहर निकलें, ये करीब करीब अब सभी को ज़रूरी हो गया है। तो इस बात को समझाने के लिए हम लोग ये वीडियो सीरीज़ कर रहे हैं और इसमें करीब तीन चार एपिसोड्स होंगे, पूरी बात को समझाने में लगेंगे। और ये बात हमारी कोशिश ये है कि ये जो भी लेटेस्ट बड़ी ऑथेंटिक और यूज़फुल साइंटिफिक इन्फॉर्मेशन है, उसको हम एक बहुत ही जन सामान्य की भाषा में लेके आएँ। तो ये थोड़ा मुश्किल काम है, लेकिन हम पूरी कोशिश कर रहे हैं। तो आपको भी कोशिश ये करनी होगी कि इस सीरीज़ को ज़रा ज़्यादा गौर से देखें, ज़्यादा ध्यान से देखें। हो सकता है आपको एक से ज़्यादा बार भी देखना पड़े और इसके बावजूद भी अगर कोई सवाल रहते हैं तो कमेंट्स के ज़रिए आप उनको पूछ सकते हैं। डायबिटीज़ तीन तरह की होती है, टाइप वन, टाइप टू और जेस्टेशनल। टाइप वन डायबिटीज़ वो होती है जो अर्ली एज में हो जाती है, type two diabetes later age में होती है और जेस्टेशनल डायबिटीज़ प्रेगनेंसी के टाइम में होती है। तो सबसे पहले हम बात करने वाले हैं टाइप वन डायबिटीज़ की। ये जो टाइप वन डायबिटीज़ का फॉर्म है, ये यूँ तो कम लोगों को होता है। पहले तो ये बहुत ही कम को होता था, अब थोड़ा इन दिनों बढ़ा है और बचपन में ही हो जाता है। कुछ महीने के बच्चों को हो सकता है, साल दो साल के बच्चों को हो सकता है, बड़ों को भी उन्नीस साल तक भी होता है, बल्कि थोड़े बहुत तो ऐसे केसेस हो रहे हैं जब चालीस साल तक भी होता है। तो क्योंकि ये बच्चों को ही हो जाता है और इसमें बड़ी प्रॉब्लम है, इसलिए इससे बचना चाहिए। पहले हम नज़र डाल लें कि इसमें प्रॉब्लम क्या होती है, बीमारी क्या है ये। तो ये एक तरह का ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है और इसमें होता यह है कि हमारी बॉडी का जो इम्यून सिस्टम है वो खुद हमारे पेंक्रियाज पे अटैक कर देता है और पेंक्रियाज में जो बीटा सेल्स होती हैं, जो इंसुलिन बनाने का काम करती हैं, वो डिस्ट्रॉय हो जाती हैं। तो ये होने से फिर इंसुलिन नहीं बनता है शरीर में, तो फिर हमें बाहरी इंसुलिन सप्लाई पर रहना पड़ता है करीब करीब पूरी ज़िंदगी। और दिक्कत ये होती है कि आपको दिन में फिर तीन चार इंजेक्शन लो या इंसुलिन पंप लगाओ, दिन भर ग्लूकोज लेवल चेक करते रहो, हमेशा रेस्ट्रिक्शंस कि ये खा सकते हैं, वो नहीं खा सकते हैं, खेल सकते हैं कि नहीं खेल सकते हैं, इसलिए कॉम्प्लिकेशंस इसमें बहुत हैं। तो हमें चाहिए कि इसका हम प्रिवेंशन में जाएं और क्योंकि ये बच्चों को होती है ज़्यादा, तो इसलिए इसके प्रिवेंशन की जिम्मेवारी जो है वो पेरेंट्स की है। बल्कि मैं तो ये कहूँगा कि आपके प्रिवेंशन की जिम्मेवारी तब से शुरू हो जाती है जब आप फैमिली प्लान कर रहे हैं, कंसीव कर रहे हैं, उसके पहले से अपना प्रिवेंशन का प्लानिंग करें। तो हम नज़र डालते हैं कि क्या ऐसे फैक्टर हैं जिनसे टाइप वन डायबिटीज़ होने के चांसेस बढ़ते हैं।
तो मेनली चार फैक्टर हैं और पहला फैक्टर ये है कि अगर किसी भी पेरेंट को या किसी भी ग्रैंड पेरेंट को टाइप टू डायबिटीज़ है तो बच्चों को या नाती पोतों को टाइप वन डायबिटीज़ होने के चांसेस बढ़ते हैं। तो फैमिली में टाइप टू डायबिटीज़ नहीं रखना चाहिए। और टाइप टू डायबिटीज़ ठीक हो सकती है। कैसे हो सकती है ये हम आगे के एपिसोड में बताएंगे। जो दूसरी संभावना बढ़ती है वो इस बात से बढ़ती है कि डिलीवरी कैसे हो रही है, सिजेरियन है कि नॉर्मल है। तो इसलिए मैं कह रहा हूं कि डायबिटीज़ टाइप वन का जो प्रिवेंशन का प्लानिंग है वो वहां से शुरू होता है जब आप कंसीव करते हैं, क्योंकि ये जो बीमारी है ये सिजेरियन टाइप के बच्चों में ज़्यादा होती है जिनकी डिलीवरी सिजेरियन से हुई है, नेचुरल नॉर्मल बर्थ से नहीं हुई है। जब एक नॉर्मल प्रोसेस से डिलीवरी होती है, बच्चा वेजाइनल कैनाल से होकर बाहर निकलता है तो उसके ऊपर एक जर्म्स की लेयर चढ़ जाती है जिसको वेजाइनल फ्लोरा कहते हैं। वो बच्चे के लिए बहुत ज़रूरी है और बच्चों को कई बीमारियों से बचाता है इस बीमारी के समेत। और दूसरी दिक्कत क्या होती है कि जैसे ही सिजेरियन डिलीवरी हुई तो उसके बाद मदर को हील करने के लिए एक हैवी डोज ऑफ एंटीबायोटिक्स देनी पड़ती है और वो एंटीबायोटिक्स मिल्क के थ्रू बच्चे में भी जाते हैं, तो फिर बच्चे का जो माइक्रोफ्लोरा डेवलपमेंट है वो गड़बड़ा जाता है। तो जैसे ही कंसीव करते हैं तभी से जागरूक हो जाएं कि कौन से हम ऐसे स्टेप उठाएं ताकि डिलीवरी नॉर्मल हो। अब सिजेरियन डिलीवरी का एक रीज़न ये भी होता है कि कई डॉक्टर्स को ये पसंद है सिजेरियन करना, तो ये भी सावधानी बरतें। ऐसे डॉक्टर को तलाशें जिसकी सिजेरियन करने की टेंडेंसी ना हो, या फिर आप डॉक्टर से सीधे बोल दें कि भाई आप फीस हमसे सिजेरियन की ले लीजिए, लेकिन पूरी कोशिश करिए कि डिलीवरी नॉर्मल हो जाए। नहीं होती तो कोई बात नहीं, करनी है सिजेरियन, पर एक बार कोशिश पूरी, एक जेन्युइनली कोशिश हो जाए। जो तीसरी संभावना बढ़ती है इस बीमारी में वो सफाई की वजह से होती है। कुछ लोगों को सफाई का भूत होता है, ओवर सैनिटाइज करते रहते हैं, बहुत स्वच्छता में जाते हैं। तो क्या होता है कि हमारे शरीर में एक्चुअल में एक इम्यून सिस्टम होता है जो लगातार सेल्फ और नॉन सेल्फ को डिफ्रेंशिएट करता रहता है कि कौन सी चीज़ बॉडी है और कौन सी चीज़ बॉडी नहीं है। और ये जो डिफ्रेंशिएशन है ये तभी आता है जब हम बाहर की चीज़ों को बहुत एक्सपोज हों, मैल वगैरह थोड़ी बहुत गंदगी हो। तो गंदा नहीं रहना चाहिए, लेकिन बहुत ज़्यादा सफाई भी नहीं होनी चाहिए। सफाई कैसे हो और कितनी हो, इसके लिए भी हम एक वीडियो कर चुके हैं बॉडी हाइजीन के नाम से, तो आप उसको देखें और सीखें कि सफाई का सही तरीका क्या है और कितनी सफाई जायज़ है। और जो चौथी संभावना बढ़ती है वो इस बात से बढ़ती है कि अगर बच्चे में स्ट्रेस हो।
तो ये ध्यान देना चाहिए कि बच्चे में स्ट्रेस ना हो। कई दफ़ा बच्चों में हीन भावना आ जाती है और बच्चों में मैं कहूँ टेक्निकली उसको बोलें तो इसको कहेंगे माइल्ड सुसाइडल टेंडेंसी, कि बच्चा अपने आप से ही नफरत सी करने लगता है, अपने आप को डिस्ट्रॉय करने के दिमाग में सोचने लगता है। तो जैसी चीज़ मन में चलती है वो बॉडी में उतर जाती है, फिर बॉडी एक पार्ट दूसरे पार्ट को डिस्ट्रॉय करने लगती है। जैसे आपकी बीटा सेल्स को आपका इम्यून सिस्टम ही डिस्ट्रॉय कर देगा। अभी देखते हैं आप आजकल अखबारों में कुछ ब्लू व्हेल गेम जैसी कुछ चीज़ें आती हैं, तो हमें ये कोशिश करनी चाहिए कि बच्चों में स्ट्रेस ना हो, उनमें अननेचुरल पढ़ाई का या करियर का बोझ ना डालें बिल्कुल। और स्ट्रेस को निकालने का भी एक तरीका है, और सबसे पावरफुल तरीका जो है स्ट्रेस को निकालने का वो है सनबाथ। तो बच्चों को धूप में लिटाना चाहिए, बिल्कुल नंगा करके बच्चों को धूप में रखें कुछ देर के लिए, तो उनका स्ट्रेस लेवल बहुत कम हो जाता है। हड्डियाँ वगैरह मजबूत होंगी वो तो है ही है, तो उससे भी आपके जो टाइप वन डायबिटीज़ होने के चांसेस हैं वो कम होंगे। अब मान लीजिए कि ऑलरेडी डिटेक्ट हो गया है कि हो ही गया है टाइप वन डायबिटीज़, तो क्या करें? आ, अभी जितनी भी मेडिकल नॉलेज है उसके हिसाब से आपको एक्सटर्नल सप्लाई ऑफ इंसुलिन पे रहना पड़ेगा। और ये इंसुलिन आपको दो तरह की लेनी पड़ती है, एक लॉन्ग एक्टिंग दिन में एक बार और शॉर्ट एक्टिंग। शॉर्ट एक्टिंग जितनी बार खाना खाते हैं उतनी बार लेनी पड़ती है। तो क्या होता है कि एक तो आपकी जो एसेंशियल नीड है ग्लूकोज की उसको फुलफिल करने के लिए लॉन्ग एक्टिंग चाहिए, और दूसरा हर बार जो खाना खाने पे ग्लूकोज लेवल शूट अप हो रहा है उसको कंट्रोल करने के लिए शॉर्ट एक्टिंग चाहिए। तो इसके लिए एक अप्रोच हो सकती है, फूड कुछ ऐसा डिज़ाइन हो सकता है कि वो ग्लूकोज लेवल शूट अप ना करे, तो जो शॉर्ट एक्टिंग इंसुलिन है उसकी डोज काफ़ी कम की जा सकती है। बल्कि यहाँ तक भी पॉसिबल है कि कुछ ऐसा फूड डिज़ाइन किया जाए कि शॉर्ट एक्टिंग की ज़रूरत ही ना पड़े। इसके अलावा पिछले साल एक टेक्निक को नोबेल प्राइज़ मिला है, ऑटोफेजी, जो ये कहती है कि पूरी बॉडी नई की जा सकती है पैंक्रियाज समेत। तो उस पर भी आजकल बहुत काम चल रहा है। सेहतवन में भी हम इन दोनों चीज़ों पे काम करते रहते हैं, थोड़ा स्मार्ट फूड बनाने के लिए और ये बॉडी कैसे रिन्यू हो, इन सब चीज़ों पे काम करते रहते हैं और काफ़ी कुछ अच्छे रिजल्ट्स भी आ रहे हैं। तो ये पॉसिबल है अगर एफर्ट किया जाए कि हमारा जो पेंक्रियाज है, हमारी जो बीटा सेल्स हैं वो रिवाइव हो जाएं। लेकिन हमें कोशिश तो ये करना चाहिए कि ये सिचुएशन आई नहीं, तो हमें एक प्रिवेंटिव मेजर्स लेने चाहिए। और प्रिवेंटिव मेजर्स ये हैं कि हम बहुत ज़्यादा सफाई के चक्कर में मत पड़ें और काले गोरे के चक्कर में पड़े बगैर थोड़ा सनबाथ वगैरह करें। लेकिन इससे भी इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है, जैसे मैं कह चुका हूँ आपको कि जो पहला मेन रीज़न है टाइप वन डायबिटीज़ का वो वो है, जो पहला बड़ा रिस्क फैक्टर है वो ये है कि अगर किसी पेरेंट या ग्रैंड पेरेंट को टाइप टू डायबिटीज़ है तो पहला काम ये करें कि वो टाइप टू डायबिटीज़ ठीक करें। और टाइप टू डायबिटीज़ ठीक कैसे करना है इसकी बात हम करने वाले हैं अगले एपिसोड में।